तो बहुत सारे VN application user को ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है कि वो जब भी कोई वीडियो को स्लोमो करते हैं या फिर फास्ट मोशन में डालते हैं, उनका म्यूजिक या साउंड या सॉन्ग वो mute हो जा रहा है या फिर स्लो हो जाता है। तो इस प्रॉब्लम का सल्यूशन मैं लेकर आ गया हूँ। अगर आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक देखोगे तो आप भी सीख पाओगे कि ये प्रॉब्लम को कैसे दूर करना है। सो हम यहाँ पे आपको लाइव प्रूफ करके दिखाएंगे कि इस तरीके के प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है। सो जैसा आप लोग देख सकते हो कि मैंने एक वीडियो यहाँ पे ले लिया है। अब इस वीडियो को आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, कुछ इस तरीके का हमारा वीडियो है। अगर आप लोग को इस वीडियो को स्लोमो करना है तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, तो आपको सबसे पहले इस वीडियो को mute कर देना है। mute कैसे करना है, आपको यहाँ पे नीचे वॉल्यूम का ऑप्शन दिखता है, आपको इस पर क्लिक करना है। Then अब आपको इसको जीरो परसेंट करके टिक कर देना है। अब इस वीडियो का जो म्यूजिक है वो पूरी तरह से ऑफ हो चुका है। अब हम लोग करेंगे क्या, सो अब हम लोग इस वीडियो को स्लोमो कर लेंगे। जितना हमको जैसे भी स्लोमो करना है हम लोग इस वीडियो को स्लोमो कर लेंगे। जहाँ से भी हमको करना है उस तरीके से हम अपने वीडियो को स्लोमो कर लेंगे। उसके बाद टिक कर देंगे। अब हमारा वीडियो जो है वो स्लोमो हो चुका है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। कुछ इस तरीके से हमारा वीडियो स्लोमो हो चुका है। अब इस वीडियो में म्यूजिक तो हमारा है नहीं, बट हम लोग इसमें म्यूजिक को ऊपर से ऐड करेंगे। सो म्यूजिक ऐड करने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है, म्यूजिक पे क्लिक करना है और आपको यहाँ से प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो पे क्लिक कर देना है। अब आपने जिस वीडियो को स्लोमो किया है उसी वीडियो को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इससे क्या होगा कि हमारा यही सॉन्ग उस वीडियो के ऊपर आ जाएगा। सो अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि वो म्यूजिक हमारा यहाँ पे आ चुका है। सो हम लोग चूज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, then टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब हमारा म्यूजिक जो है वो ऊपर से ऐड हो चुका है। अब अगर आप लोग इस वीडियो को प्ले करते हो तो आपका म्यूजिक यहाँ पे कहीं नहीं कटेगा, then आपका म्यूजिक यहाँ पे कहीं भी mute नहीं होगा। तो इस तरीके से अगर आप लोग इस तरीके से प्रैक्टिकली करते हो अपने VN application के अंदर तो आपको भी ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। तो कैसा लगा हमारा ये video comment करके ज़रूर बताइएगा, और अगर अच्छा लगा होगा तो video को like कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा।